Hello students, this is our science class and we are doing chapter number 7 conservation of plants and animals. हमने कल पढ़ा था कि अगर डिफॉरेस्टेशन होता है तो उसके क्या कारण है और उसका क्या इफ़ेक्ट है, वो इफ़ेक्ट हम पढ़ रहे हैं अभी तक। Deforestation is a major cause which lead to change in the soil properties. Deforestation he soil properties में चेंज होने का एक मेन कारण होता है। Physical properties of soil get affected by plantation and vegetation. अगर हम किस सॉइल में प्लांट्स लगाते हैं या वेज मतलब प्लांट्स लगाते हैं तो उसकी प्रॉपर्टीज़ अलग होती है, प्रभावित होती है। Recall from class seven how trees prevent soil erosion. आपने पढ़ा ही होगा, सेवन्थ क्लास में भी पढ़ा है कि सो प्लांट्स है वो सॉइल इरोजन से बचाते हैं, मतलब मिट्टी के कटाव को रोकते हैं। Fewer trees result in more soil erosion. अगर प्लांट कम है या नहीं है तो ज़्यादा सॉइल इरोजन होता है। Removal of top layer of soil exposes the lower hard and rocky layer. Soil erosion में क्या होता है, सॉइल की सबसे ऊपर की जो लेयर है वो चली जाती है हवा के साथ या पानी के साथ, उससे क्या होगा, उसके नीचे की हार्ड और रॉकी लेयर निकल आती है। This soil has less humus, उसमें ह्यूमस भी नहीं होता और ये उपजाऊ भी नहीं होती, फर्टाइल होता है उपजाऊ। ग्रेजुअली धीरे धीरे क्या होता है, the fertile lands get converted into desert. जो उपजाऊ भूमि है वो रेगिस्तान में बदल जाती है, उसे बोलते हैं desertification. Desertification. Deforestation also lead to a decrease in water holding capacity of soil. Deforestation से वाटर, जो मिट्टी की पानी को रोक के रखने की या पानी को सोखने की जो क्षमता है वो भी कम हो जाती है। The movement of water from the soil surface into the ground infiltration rate, मतलब जो पानी सोखती है मिट्टी वो भी कम हो जाता है। So there is are floods, इसलिए बाढ़ आती है। The other properties of soil like nutrient content, जो उसमें न्यूट्रिशंस है, टेक्सचर है, वो सब चेंज हो जाता है डिफोरेस्टेशन की वजह।